Hello everyone, हम आगए हैं आपके लिए लेकर 21 days challenge with 21 new recipes जो कि आप गर पर रहकर बना सकते हैं, जिसके लिए आपको कोई समान बाहर से लाने की जरूरत नहीं होगी जई बड़े के बड़े बनाने के लिए हमने लिया है एक कटोरी उड़त दाल, एक कटोरी मूंग दाल, इन दोनों को अलग-अलग बिगो देंगे पानी में 3-4 गंटे के लिए and then इनका अलग-अलग paste बनाएंगे, इनने अलग-अलग grind करके और फिर mix करेंगे and then नमक डालके तो अब हम बना रहे हैं इमली की चटनी, इमली की चटनी के लिए हमने लिया है इमली, खजूर, खजूर डालना optional है, थोड़ी शुगर, रेड चिली पाउडर, सौफ, नमक and some oil, इमली और खजूर को एक बोल में लेकर के अच्छी तरह के से बॉयल करेंगे जब तक वो एक पाई होत्यवार को अच्छी तरीके से गल ना चाये वोन होने दें ऊसे आराम से हमारी इमली अच्छी तरीके से बॉयल हो गई है और फिर इसे हम मिक्सर में डाल रहे हैं हमने इसे पहले ही ठंटा कर लिया है अब हम इसे मिक्सर में डाल के इसे अच्छा सा पेस्ट बना देंगे जो इस पेस्ट को हम चान रहे हैं एक्तम फाइन पेस्ट बन जाएगा ये च ये अच्य से फ्राइब हो जाएगा और फिर हम इसको हमारी चट्णी वाले बॉल में डाल रहे हैं कीज़ने लिए इस सोल जो टो को हमारी चट्मी और व्रैकल पुर है अब हमारा बैटर जो की रेडी था उससे हम बड़े लगा रहे हैं बड़े अच्छी तरीके से डीप फ्राइ करने हैं गोल्डन ब्राउन होने तक उन्हें फ्राइ किजिए और उसे निकाल लें अब फ्राइट बड़ो को घुन घुने पानी में बिगोना है उस पानी में थो और सर्विंग प्लेट में रखेंगे हातों से इन्हें दबा करके वड़ो में से पानी निकालना है अब वड़ो पे दही डालें फेटा हुआ दही लें अब पर से चटनी डालें जो अभी हमने बनाई है और उस पे नमक बुना हुआ जीरा पाउडर इस पे डालें और लाल मिट स्प्रेड कर देंगे अच्छे से और हमारे दाइवड़े रड़ी हैं तो इंजो इस 21 देज अट होम और बी सेफ और इत वराइटी इस एवरी देविद लोकल पाइंट्स